शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर ट्वेंटी। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे। इंग्लिश की worksheet है, Class 8 है, अपना नाम, अपने टीचर का नाम, डेट आप लोग लिख लेंगे। कौन सी पोएम पढ़ेंगे आज हम? इसी पोएम को पढ़ेंगे, the last bargaining. ठीक है, अब क्या लिखा है question number one, a sword is a weapon. जिस तरह से तलवार एक वेपन है, एक हथियार, औजार है, इन द पोएम, इस पोएम में the word sword is used as a symbol of power. ठीक है, जैसे कि हम कह सकते हैं कि असलियत में तलवार एक वेपन है, लेकिन अगर हम किसी को कहते हैं कि वो तलवार है तो इसका मतलब ये है कि उसके पास बहुत ज़्यादा पावर है ना। सिंबल के तौर पे हम बहुत सारे वर्ड्स को इस्तेमाल करते हैं। Give blow, give and blow are some more symbols from the poem. Same इसी तरह से बहुत सारे सिंबल्स आपको पोएम में दिए गए हैं। ठीक है, write what do they mean in the space provide. और फिर यहाँ पे जो इसके असली मीनिंग है, ये किस सिंबल के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। बैग ऑफ गोल्ड यानी कि सोने से भरा हुआ बैग, ये किस लिए इस्तेमाल करा जाता है? रियल में तो आपको मिलेगा नहीं सोने से भरा हुआ बैग, है ना, किसी चीज़ के लिए ही इस्तेमाल किया जाता होगा। स्माइल, स्माइल का मतलब होता है हंसना, मुस्कुराना जनरली, ठीक, लेकिन इसको हम किस वे में इस्तेमाल करते हैं, ये, ये किस चीज़ का सिंबल होता है। टीयर्स, टीयर्स माने होता है आंसू, आंसू किस चीज़ का सिंबल है। नथिंग, नथिंग माने कुछ भी नहीं, तो कुछ भी नहीं का मतलब क्या है कि कुछ भी नहीं, किसी चीज़ का एक सिंबल होगा ना ये। तो चलिए एक काम करते हैं, हम लोग इसे आंसर शीट पे देखते हैं जल्दी से। तो आप देख सकते हैं जो लिखा है ना गो बैग ऑफ गोल्ड यानी कि सोने से भरा हुआ बैग, तो वो क्या हो जाएगा, वेल्थ। ठीक है, और उसके बाद लिखा है स्माइल, स्माइल माने होता है शॉर्ट लिव्ड हैप्पीनेस, यानी कि जब हम, अ, मतलब उदास होते हैं और कोई हमसे बात करते हैं तो हम छोटी सी एक स्माइल पास कर देते हैं, है ना, कि हाँ सब कुछ ठीक है, हम्म, उस तरह से। उसके बाद टीयर्स, टीयर्स माने होता है इमोशन, यानी वो आंसू जो होते हैं वो किसी के इमोशन को दिखाते हैं। ऐसा नहीं है कि स्माइल किसी के इमोशन को नहीं दिखाती, लेकिन इस आंसू जो होते हैं वो इमोशंस को दिखाते हैं कि कोई किस इमोशन का सेंसिटिव है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें दिखाते हैं। और नथिंग का मतलब होता है फ्रीडम, कि हमारे पास कुछ नहीं है इसीलिए हम दुनिया के सारे झमेलों से आज़ाद हैं। जिसके पास पैसा है वो उसे संभालेगा, जिसके पास जायदाद है वो उसे संभालेगा, है ना। लेकिन जिसके पास कुछ भी नहीं है वो ज़िंदगी को आराम से जिएगा बिना किसी टेंशन के। तो आप लोग सबके सामने लिख सकते हैं आसानी से, चारों पॉइंट्स के सामने उनके आंसर आप लोग लिख लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन दिया गया, what is the speaker's last bargaining, यानी कि स्पीकर की लास्ट बार्गेनिंग मतलब किसके साथ थी, क्या थी उसकी लास्ट बार्गेनिंग। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं हम लोग। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, the speaker's last bargaining with a child, यानी कि स्पीकर की जो लास्ट बार्गेनिंग है वो किसके साथ है, एक बच्चे के साथ। ठीक, तो आप इसे कर लेंगे आंसर को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं।
आपका देखिए थर्ड क्वेश्चन लिखा है complete the following sentence with the help of the words given in the box below यानी कि ये जो नीचे बॉक्स में आपको वर्ड्स दिए गए हैं, इसकी मदद से आपको ये सारे सेंटेंस पूरे करने हैं। तो एक काम करते हैं, इसको हम लोग आंसर शीट में पढ़ लेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में भी आ जाए और फिलअप्स भी आपको मिल जाए। चलिए आंसर देखते हैं। आप देखिए इसका आंसर हम यहाँ से लिखेंगे the speaker's last bargaining with a child यानी स्पीकर की जो लास्ट बार्गेनिंग थी वो किसके साथ थी? एक बच्चे के साथ थी। The child has nothing to hire him यानी बच्चे के पास उसे हायर करने के लिए कुछ भी नहीं था। देखिए जो हमने पोएम पढ़ी है ना, उस पोएम को इन्होंने उल्टा पुल्टा करके आपके सामने पेश किया है। एक सीरियल वाइज आपको नहीं दिया गया है, ठीक है? तो देखिए ये लास्ट की लाइन है जो आपको सबसे पहले पढ़ाई जानी है, ठीक है? फिर उसके बाद लिखते हैं कि he forget about his sorrow and stress यानी कि वो अपने गम को, अपनी तकलीफ़ को भूल जाता है। कब? जब वो बच्चे के साथ खेलता है प्लेइंग विद द चाइल्ड है ना? Child's offer give him freedom यानी बच्चा उसे क्या कहता है? बच्चा कहता है, मैं आपको आज़ादी दूँगा। हम्म? Earlier the king want to hire him with the power यानी कि जो बादशाह था वो उसको किसमें हायर करना चाहता था? ये हमने सबसे पहले पढ़ा था ना कि वो उसको पावर के बिना पर हायर करना चाहता था अपनी ताकत के लिए, लेकिन बच्चा उसके साथ नहीं जाता है ना? उसके बाद हमने पढ़ा था कि नेक्स्ट एक ओल्ड मैन आया था जिसके पास गोल्ड कॉइन थे, बैग भरा हुआ था पूरे सोने का तो वो उसको किससे हायर करना चाहता था? मनी, यानी कि पैसों के बिना पे हायर करना चाहता था। और उसके बाद लास्ट में एक किसान आता है जो उसको किससे हायर करना चाहता है? हैप्पीनेस के बिना पर, यानी एक स्माइल के बिना पर हायर करना चाहता है ना? तो आप लोग इसे लिख सकते हैं उसके बाद, लेकिन लास्ट में क्या हुआ? The speaker choose nothing over all other things, यानी इन सारी चीज़ों के ऊपर उसने स्पीकर ने किसी भी चीज़ को लेना पसंद नहीं किया, उसने सारी चीज़ों को नज़रअंदाज कर दिया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब आपका देखिए यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, arrange the letter to form meaningful words from the poem, यानी कि ये जो आपको वर्ड्स दिए गए हैं ये आपके जंबल वर्ड्स हैं, इनको आपको रीअरेंज करना है और ऐसे अरेंज करना है कि उनसे कोई मीनिंगफुल वर्ड्स बने, जैसा कि आपको यहाँ नीचे दिए गए हैं। ठीक है, तो अब आप इसको यहाँ से नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि मैं सिर्फ आपको सीरियल वाइज आंसर बताने वाली हूँ। आप यहाँ पे इसे नोट डाउन कर लें जल्दी से। चलिए अब हम लोग आंसर्स को देख लेते हैं। देखिए पहले में आ जाएगा बार्गेनिंग, दूसरे में आ जाएगा मॉर्निंग, तीसरे में आ जाएगा कैरेट, चौथे में आ जाएगा क्रुक्ड, फिर money, garden, smile, tear, sand और शेल। तो आप इस तरह से दसों के दस लिख लेंगे। ठीक है, चलिए तो आज की worksheet को हम लोग यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.